एक तरफ बिहार के कई जिले पूरी तरीके से बाड़ के चपेट में हैं घर, खेत, खलिहान और लोगों की जिन्दगी पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है वही इस तराजदी के बीच नालंदा के रहोई थाना छेतर में देर रात बार बालाओं का अशलील नाच का आयोजन कराया जाता है बता दे कि जीतिया पर्व के मौके पर हर साल मेले का आयोजन होता है वही इस मेले के समापन वाले दिन रात भर बार बालाओं का अशलील नाच करवाया जाता है हैरान करने वाली बात ये रहती है कि ये अशलील नाच रहोई थाना से महस कुछी किलोमीटर दूर पर कराया जाता है और किसी को पता तक नहीं चलता ये भी कहा जा सकता है कि रहोई थाना की पुलिस के नाक के नीचे रात भर बार बालाओं का अशलील नाच होता है और पुलिस इस बात से बिलकुल बेखबर रहती है आपको बता दे कि दशरा पुजा को लेकर अभी से ही प्रसाशन लगतार बैठक कर रही है लोगों को गाइडलाइन्स के अनुसार मेला आयोजन करने की अनुमती दी जा रही है ताकि कोरोना की तीसरी लहट से बचा जा सके लेकिन यहां लोग क्या प्रसाशन और क्या कोरोना गाइडलाइन सब की धजिया उड़ाती हुए नजरा रहे है भारी भीड के बीच अशलील नाच करवाया जा रहा है और लोग इसका लुफ्त उठा रहे है झाल जर लोग झाल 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 झाल